C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये श्रिंखला राग अनुराग इस श्रिंखला में आज हम सुनेंगे शैली मलहार जो राग मिया मलहार पर आधारित है मलहार उपशास्त्रिय संगीत की शैली है मलहार का अर्थ है वर्षा वर्षा रतुपर यह गायन शैली आधारित है इसमें उपशास्त्रिय बंदशें गाई जाती है मौनसून के महीने में गाई जाने वाली इस शैली की बंदिशों की विशाए वर्षा रतुप, प्रक्रती और प्रेम रहते है मौसमी रागु में इसका प्रमुक्स्थान है मलहार बहुत ही मधुर वाता बराण पैदा करने वाला राग है आज हम सुनेंगे मलहार अध्धा तीन ताल में कुछ लोग इसे पंजाबी ठीका भी कहते हैं तीन ताल क्या होती है? आईए, पहले इसके बारे में जान लेते हैं ताल तीन ताल तीन ताल में सोला मात्राइं होती हैं वह चार युभाग होते हैं पहली मात्रा, पांचवी मात्रा वह तेरवी मात्रा पर ताली होती है वह नौवी मात्रा पर खाली होती है तीन ताल के ठेके के बोल हैं धा, धिन, धिन, धा, धा, धिन, धिन, धा धा, तिन, तिन, ता, ता, धिन, दिन, दा लीजिये, अब आप तबले पर तीन ताल का ठेका सुनिए राग मिया मलहार पर आधारत मलहार सुनने से पहले आईए राग मिया मलहार को भी थोड़ा जान लेते हैं राग मिया मलहार काफी थाट का राग है इसका वादी स्वर शड़ज तथा समवादी स्वर पंचम है राग मिया मलहार के अब रोह में धैवत वर्चित है इसमें गंधार कोमल लगता है और निशाद दोनों लगते हैं शेश सभी स्वर शुद्ध लगते हैं राग मिया मलहार का गाइन समय रात्रिकाल और वर्शारतु है राग मिया मलहार का आरो इस प्रकार है सारे मारे सारे मारे पाँ नीदा नी सारे मारे सारे मारे पाँ नीदा नी सार आप सुनिये अबरो आईए अब सुनते हैं राग मिया मलहा की पकड रे मारे सा नेदा नी सा मारे पाः अगा मारे सा रे मारे सा नेदा नी सा मारे पाः पगा मारे सा आईए अब सुनते हैं राग मिया मलहार पर आधारत मलहार मलहार इतनी लोखप्रीय गायन शैली है कि रंगमंच यानी थियेटर में इस उपशास्त्रीय गायन को विशेश रूप से प्रस्तुत किया जाता है थियेटर में इसकी प्रस्तुती की विशेश्टा है वाद्य व्रंदों के पारस पर एक सामावेश में वादन की विविदिता आईए अब सुनते हैं मलहार राग है मिया मलहार बंदिश के बोल हैं माई बन बोलन लागे मोर माई बन बोलन लागे मोर कुमर घुमर बरसत बदरारे घन गरजत अतिः खोर माई बन बोलन लागे मोर माई बन बोधन लागे मौौ। चमकी चमकी दामिनी डर पावत लर्जत है जी आमू। माई बन बोधन लागे मौ। जैसे जल बिन मेन दुखित है ध्यान धरत जलो। वैसे ही ध्यान रहत मोहि हरी को जैसे चंद्र चको। माई बन बोधन लागे मौ। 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 संगीत भौगुलिक सीमाओं में बधा नहीं होता। भारतिय राग केवल भारतिय वाद्य अंत्रों पर ही नहीं। काल के साथ संगीत के गायन और वादन में परिवरतन आता रहता है। भारतिय संगीत और राग इतने अधिक समर्थ हैं कि विश्व के अन्य वाद्यय अंत्रों पर भी बज़ाए जासकते विश्वस्तर पर इसका प्रचार प्रसार बहुत हो रहा है और बहुत अधिक पसंद भी किया जा रहा है यही नहीं भारतिय पारंपरिक वाध्यांत्रों के साथ विदेशी वाध्यांत्रों को मिलाकर भी भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बजाया जा सकता है जो आजकल fusion sangeet के नाम से जाना जाता है. Fusion sangeet के अंतरगत भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बहुत अधिक प्रचलेत है. तो अब प्रस्तुत है मलहार की रचना पारंपरिक और अपारंपरिक वाद्दिय अंतरों की संगत के साथ अपने fusion रूप में बोल वही हैं माई बन बोलन लागे मोर. माई बन बोलन लागे मोर. उमड घुमड बरसत बदरारे गन गरजत अतिखोर. उमड घुमड बरसत बदरारे गन गरजत अतिखोर. माई बन बोलन लागे मोर. माई बन बोलन लागे मोर. चमकी चमकी दामिनी डर पावत लर जत है जिया मूर. माई बन बोलन लागे मोर. माई बन बोलन लागे मोर. जैसे जल बिन मेन दुपित है ध्यान धरत जलवो. जैसे जल बिन मेन दुपित है ध्यान धरत जलवो. वैसे ही ध्यान रहत मोही हरी को जैसे चंद्र चको. माई बन बोलन लागे मोर. माई बन बोलन लागे मोर. भारतिय संगीत की अनन्य विशेष्टाओं में से एक है विश्व की समग्र संगीत विधाओं को आत्म साथ करने की अध्भुत्क्षमता, जिसके कारण यह विहंगम रूप से अपने सौंदर्य की संपूर्णता के साथ वैश्विक्षतिचपर विस्तारित और परिलक्षत होता है, इसी विलक्षण गोण की जहलक के रूप में अब प्रस्तत है मलहार की रचना की धुन, पारंपरिक और अपारंपरिक वाद्दी अंत्रों के साथ अपने फ्यूजन रूप में मुन है आपार्णता के साथ चुन, जो प्रस्तार का एंपरिक वैशन चाहए्विक्षतिवा कर दो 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 करद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो संगीत विद्यार्थी एवं शोता गण से अनुरोध है कि प्रस्तोत राग और मलहार का स्वर्विस्तार अपनी कल्पना से करते हुए अभ्यास करें अभी आप सुन रहे थे राग अनुराग श्रिंखला के अंतरगत ये कारिक्रम परियोजना परिकल्पना प्रफेसर अम्रेंद्र कुमार बिहरा श्रिंखला संचालन राजेश निमेश आलेक परामर्ष डॉक्टर इंदु कुमार विशेश आभार अजीत होरो आलेक अनुसंधान एवं संगीतकार राकेश पंडित आलेक सहयोग रवीश त्रिपाथी गायन पंडित निर्माल्यडे और नेहा खंक्रियाल वाचनस्वर जितेंद्र रामप्रकाश तक्नीकी निर्देशन बटिलेंग लिंग्डो धुनियंकन मयंक कुमार निर्मान सहयोग जगबंधु जाना और तनुगुप्ता निर्मान निर्देशन वध्वनिसंपादन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCEERT नई दिल्ली भारत